नमस्कार बच्चों, कैसे हो आप सब। उम्मीद करता हूं कि छुट्टियों के बाद पुनः ताजगी के साथ एक बार आप पढ़ाई के लिए हाजिर हो गए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की पढ़ाई। लेकिन आज तो पढ़ाई है ही नहीं, आज आपको करना है मूल्यांकन। आपने पिछले दो सप्ताह में जो भी कार्य किया है तो उसमें तीन तीन छः worksheet हो जाती हैं, तो उस पर आधारित आपसे कुछ प्रश्न दिए गए हैं और इन प्रश्नों के उत्तर करने हैं और यह बहुत आसान होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। मूल्यांकन कार्यपत्रक संख्या तीन, जो कि क्लास आठ के सामाजिक विज्ञान एस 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 टी का है। और यहाँ है कि निम्नलिखित प्रश्नों के सही विकल्पों के सामने दिए गए गोले को पेन या पेंसिल की सहायता से काला कीजिएगा। काला आप कीजिएगा, मैं सिर्फ टिक लगाकर आपको दे दूंगा। और यहाँ दस प्रश्न पूछे गए हैं, दसों प्रश्न एक एक नंबर के होने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं सबसे पहला प्रश्न। और सबसे पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस राज्य में जगन्नाथ संप्रदाय को बड़ी संख्या में लोग मानते हैं? तो जगन्नाथ संप्रदाय को सबसे बड़ी संख्या में लोग मानते हैं उड़ीसा में। तो इसका उत्तर हम लोग लगाएंगे सी, उड़ीसा। उसका प्रश्न दो है कि इनमें से कौन सी जनजातीय भाषा सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली है? तो सबसे ज़्यादा जनजातीय भाषा का मतलब होता है वैसी भाषा जो जनजातियों के द्वारा बोली जाती है। तो संथाली भाषा सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली है, इसलिए इसका उत्तर हम लोग बी लगाएंगे। नेक्स्ट है प्रश्न तीन कि वह प्रक्रिया जिसमें अल्पसंख्यक समुदाय सामाजिक हाशियाकरण की वजह से किसी खास स्थान तक सीमित हो जाते हैं उसे क्या कहा जाता है? तो उसे हम लोगों ने पढ़ा था कि उसे घेटोआइजेशन कहा जाता है, उसे घेटोआइजेशन। तो इसका उत्तर होगा तीसरा का ये उत्तर होगा घेटोआइजेशन। उसके बाद नेक्स्ट है चौथा कि भारतीय संविधान के मौलिक अधिकार के किस अनुच्छेद के द्वारा छुआछूत को खत्म कर दिया गया है? तो वह अनुच्छेद काफी महत्वपूर्ण है, अभी हाल फिलहाल ही आपने पढ़ा है कि वह अनुच्छेद है अनुच्छेद सत्रह। अनुच्छेद सत्रह के द्वारा अस्पृश्यता का अंत किया गया है, जिसमें कि छुआछूत का खात्मा कर दिया गया है। इसके अनुसार छुआछूत को एक दंडनीय अपराध बनाया गया है। तो अनुच्छेद सत्रह के द्वारा अस्पृश्यता का अंत किया गया है। और नेक्स्ट है प्रश्न आठ। प्रश्न आठ है कि भारतीय संविधान का अनुच्छेद पंद्रह संबंधित है किससे? तो आप जानते हैं कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद पंद्रह में क्या गया है कि किसी भी व्यक्ति के साथ धर्म, जाति, वंश, लिंग के आधार पर कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा। तो यह डी से संबंधित है, मतलब समानता के अधिकार से संबंधित है। उसका प्रश्न छः है कि अनुसूचित जाति एससी शेड्यूल कास्ट और अनुसूचित जनजाति एसटी अत्याचार निवारण अधिनियम किस वर्ष बनाया गया? तो हमने अभी तुरंत पढ़ा था कि यह बनाया गया था उन्नीस सौ नवासी में। तो इसका उत्तर सी होगा उन्नीस सौ नवासी। और फिर प्रश्न सात है कि सी के जानू डैश कार्यकर्ता हैं। तो सी के जानू क्या हैं? सी के जानू आदिवासियों के अधिकारों के लिए लड़ने वाले कार्यकर्ता हैं। तो इसका उत्तर बी होगा।
और फिर प्रश्न आठ है कि निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय राज्य सर्वाधिक आदिवासी समूहों की संख्या का वास स्थान है, मतलब कि किस राज्य में सबसे ज़्यादा आदिवासी समूह रहते हैं। तो यहाँ संख्या की, आदिवासियों की संख्या की बात नहीं की गई है, उनके समूहों की बात की गई है। तो जब समूहों की बात आती है तो सबसे ज़्यादा आदिवासी समूह उड़ीसा में रहते हैं, तो इसका उत्तर उड़ीसा होगा। अब यहाँ प्रश्न संख्या नौ और दस है। प्रश्न संख्या नौ दस में दो वक्तव्य जिन्हें कथन ए और कारण आर से निरूपित किया गया है दिए गए हैं। इनको ध्यानपूर्वक पढ़िए और नीचे दिए गए विकल्पों में से सही विकल्पों के सामने दिए गए गोले को पेन या पेंसिल की सहायता से काला कीजिए। तो अगर आपका उत्तर ए होगा तो इसमें कथन ए और आर दोनों सही होने चाहिए और आर कथन ए की सही व्याख्या करती हो तब आपका उत्तर ए होगा। अगर कथन ए और आर दोनों सही हैं लेकिन आर कथन ए की सही व्याख्या नहीं करता है तब उत्तर बी होगा, और कथन ए सही है जबकि आर गलत है तो इसका उत्तर सी होगा, और कथन ए गलत है जबकि आर सही है तो इसका उत्तर डी होगा। तो चलिए अब देखते हैं कि इसमें क्या स्थिति है। प्रश्न नौ है, कथन ए है कि आदिवासी लोगों को अपना वास स्थान छोड़ना पड़ा, और कथन आर है कि जंगल के इलाकों में कई प्रकार के औद्योगिक क्रियाकलाप कलाप होने लगे, जिसकी वजह से आदिवासियों के क्षेत्र में लोग प्रवेश किए और वहां से आदिवासियों को अपना क्षेत्र छोड़ना पड़ा। तो ये दोनों सही है और कथन आर कथन ए की सही व्याख्या भी कर रहा है, तो इसलिए इसका उत्तर ए होगा। और उसके बाद प्रश्न दस है कि भारत के सभी नागरिक मौलिक अधिकारों के हनन की स्थिति में न्यायालय की शरण ले सकते हैं। तो मौलिक अधिकारों की गारंटी भारत के संविधान के द्वारा दी गई है, तो यह दोनों सही है और यह इसकी व्याख्या भी करता है कि अगर आपके मौलिक अधिकार का हनन हो तो आप न्यायालय की शरण ले सकते हैं, तो इसलिए इसका उत्तर भी ए होगा। नौ और दस का उत्तर भी ए होगा। तो बच्चों इस तरह से हम लोगों ने बहुत ही आसान सी worksheet की, और worksheet अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब कमेंट तो करना ही चाहिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट worksheet में। Thank you.